क्राइम ब्राइच ने तमंचा और दो कार्टीज के साथ आरोपी को पकड़ा आरोपी सुमंत कुमार टेक्स्टाइल मार्केट में मजदूरी करता है सूरत क्राइम ब्राइच पुलिस ने NDPS और Arms Act Squad की टीम ने मुख्विर से मिली जानकारी के आधार पर गोड़ादरा में समराट इंडस्ट्रियल सोसाइटी से आरोपी सुमंत कुमार निर्मल मंडल को गिरफतार किया है आरोपी गोड़ादरा की मिलन नगर सोसाइटी में रहता है उसके पास से एक देशी तमंचा और दो जिंदा कार्टीज जबति की गई है आरोपी पिछले चार साल से सूरत में रहता है और कपड़ा मार्केट में मजदूरी करता है पुलिस ने बताए कि आरोपी तमंचा कहां से और किस मकसद से लेकर आया था इस बारे में उससे पूश्टाश की जा रही है खबरों में अब तक के लिए बस अतना ही मिलते हैं तो ऐसे ही बड़ी कबार के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रखिए निउस जागरोब भावत